हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Projectile Motion का एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, a projectile is thrown over a triangle from one end of the horizontal base and grazing over the vertex it falls on the other end, so that tan A plus tan B equal to tan alpha, where A and B are the base angles of the triangle and alpha is the angle of projection. Diagram बनाते हैं। यहाँ पे एक ट्रायंगल दिया हुआ है ए बी सी, बेस है, बेस पॉइंट्स जो हैं ए और बी हैं। यहाँ पे ये एंगल जो दिया हुआ है वो है ए, ये एंगल है B. Angle of projection is U, let's say initial velocity is U. तो पॉइंट सी के कोई कोऑर्डिनेट्स ले लेते हैं यहाँ पे, बेस से लेट से वो ए पॉइंट पे है, ए डिस्टेंस पे है, तो ये पॉइंट्स हो गए ए कॉमा और ये हाइट कुछ ले लेते हैं बी, ये हो गया ए कॉमा बी पॉइंट। अब एल एच एस से सॉल्व करते हैं। एल एच एस क्या है, tan A plus tan B. Tan A को क्या लिख सकते हैं, B upon A, tan B को B upon R minus A. This will be, this is the horizontal range and so this will be R minus A. B common करते हैं, R minus A plus A, तो R upon A into R minus A. अब आर एच एस लेते हैं टेन अल्फा, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है टेन अल्फा। तो हमें इस प्रोजेक्टाइल की ट्रैजेक्टरी की इक्वेशन हमें पता होती है, क्या होती है, y बराबर x tan alpha minus g x square upon two u square cos square alpha. या हम इसको इस तरह भी ले सकते हैं, y equal to x tan alpha common कर लिया, one minus x by r.
क्योंकि एक्स टेन अल्फ़ा अगर नीचे जाएगा तो एक एक्स से एक एक्स कैंसिल, टेन अल्फ़ा को क्या लिख सकते हैं, sine alpha upon cos alpha, तो एक कॉज अल्फ़ा कैंसिल, तो two sine alpha cos alpha that will be u square sine two alpha, नीचे से आया ऊपर से आया g, this will become r. So इस फॉर्म पे भी हम ट्रैजेक्टरी की इक्वेशन को लिख सकते हैं। अब इस ट्रैजेक्टरी पे पॉइंट ए बी लाई कर रहा है, so point A B will satisfy this equation. तो B equal to A tan alpha into one minus A upon R, ये लिख सकते हैं। अब हमें यहाँ से टेन अल्फ़ा का टर्म मिल गया है, टेन अल्फ़ा की वैल्यू निकालते हैं ज़रा, कितनी आएगी, B upon A, R minus A नीचे आ जाएगा और ऊपर क्या जाएगा R. So B R upon A into R minus A, B R upon A into R minus A, इसकी वैल्यू क्या है, एल एच एस के बराबर। तो L H S R H S हम देख सकते हैं, मतलब ये वैल्यू जो है tan A plus tan A tan B के बराबर हो जाएगी। और यही हमें प्रूव करना था कि tan alpha equal to tan A plus tan B.